देखो मैं तो सिर्फ यही कहांगा कि परगाड़ी दे मुद्डे देउते, भावल कला, पोर्ट कपूरा, एना मुद्डे देउते राजनेती बिल्कुल बंद भी दानी कहीता है, क्योंकि आज छे साल पूरे हुगे, ते इन्साफ मिलिया नहीं आंग्रेश दे सरकार आई से, एक बहुता कि ऐसी दोसिया नू सजा दिलवाऊंगे, लोका नू इंशाफ दिलवाऊंगे, लेकिन वो दोसिया देनाल ही लिए जसके मैं नहीं समझ जहां कि ए सरकार गंभीर है, ए सरकार दी सिंसिरिटी, ए सगल देनाल पता लगती है, कि जो जो कि इस मुल्क दा संदिभान भी उसके वार्टे इजाज़ो को नहीं देना है मैं इस्तिफा देना इस्तिफा देना आई पिस करना जनना वखा काम है वोस नालो स्वाव गुना ओखा है आई टीएस को इस्तिफा देना ए मंत्री मले MP जा इस्तिफा नहीं है कि आज इस्तिफा दे दो कल दिबारा तिसी मंत्री मंत्री मले MP बढ़ दो देखो मैं तो सिर्फ यही कहांगा कि पर गाड़ी दे मुझ्दे दे उते बहबल कला पोट का पूरा एना मुझ्दे दे उते राजनेती बिलकुल बंद हो जानी चाहिए है क्योंकि आज 6 साल पूरे हुए ते इंसाफ मिलिया नहीं जो अकाली दल बीजे पीदी शरकार से गी डेड़ साल उनने राज किता उनना दे राज दे दोरान बेदबी दियां कट नमा बापरियां गोली बारी हुई बहबल कलांदे बीच पूर्ट का पूरा दे विच मैं यही कहांगा कि जो आंग्रेस दी सरकार आई सी एक कहका कि ऐसी दोसिया नू सजा दिलवाओंगे लोक किनिया देनाल ही मिल गये कैप्टेन साहब दी जड़ी सरकार सी उनने कोट को पूरा दी रिपोर्ट जो चलान सी गाट ट्राइल चल रहे हैं सी उस सरकार ने क्वैस करवाया और एक नमी सिट बनाई बहबल कला दे विच देखो जो मेरी अपनी रिपोर्ट है चलान है उस द सरकार कंभीर है इस सरकार दी सिंसीरिटी इस गल्द एनाल पता लग दी है कि जो दोस्यां दे सब तो बड़े वकील सीगे उननों इनने सरकारी वकील लगाया है एड़ोकेट जिनरल लगाया है जो कि एस मुल्क दा संविधान भी उस दे वास्ते इजाजत नहीं दिन दा है तो एक गैर संविधानी काम भी कर रहे हैं तो दोस्यां दे वकील एड़ोकेट जिनरल लग गया असी पहला तो ही इस सरकार ने देखो कैपिन साब ने 18 सितंबर में इस्तिखा दिता सी बाई तरीक नों सानू पता लग गया सी कि दोस्यां दे वकीला दी नियुक्ती हो रही है ते सड़े कोल चार ना ऐसी गे सोसल मेडिया दे रही तो मैं बाई तरीक नों प्रेस कॉन्फरेंट्स की पीशी फिर तेई नों चौबी नों पंजी नों छबी नों भी मैं मसला उठाया सी लेकिन इस सरकार ने जान भूश के दोस्यां दे वकील नों ही एड़ोकेट जन इन्वेस्टिगेटिंग ओफिसर दे रोल देविच मेरा काम बेलकुल बखरा है क्यों कि बहबलकला केस देविच जो रिपोर्ट है जो चलान है वह आज ही अदालत देविच उसे देधारते सुनवाई हो रही है जो रिपोर्ट को पूरा दी शीगी वह खारिज होई शीग इस करके में कोई ऐसा ब्यान नहीं देना चुंदा है जैस दिनाल अदाल्ति परक्रिया दे उत्ते कोई प्रभाव को रहे है जो फरीद कोड़ तो लेकर चंडीगड हाई कोड़ तक पेस होंदे रहे रहे रोसियां मसते हैं तो एस तरीके दा काम मेंने किता है में आमादी पार्टी दी सरकार आएगी तो जाहिर है तो दे विश ट्रांसपरेंसी रहेगी वड़े तो वड़े वधिया वकील करनगे क्योंकि तक्रीबन तप्दीश हो चुकी है और अपील मेरे वलों भी होई है नीजी तौरते जिसी देखोगे जो रिपोर्ट खारेज हुए है कोट का पूरा वाली सरकार ने अपील नहीं किती लेकिन में डबल मेंच दे सामने नीजी तौरते अपील किती और साथ दिसंबर नो ओदे उते सुनवाई होन वाली है और हुन मैं यह वेख दहां कि पहला में यह बोलता सी कि जेकर सरकार गंभीर है तो उस दे किल नो ही एडवोकेट जेनरल लगा दिता तेस तो मनसा जाहिर है कि यह साड़े अपील जड़ी है वह सपील दी भी विरोध्ता करने और एक कोशिश करने कि अपील खारी जो है लेकिन तुस्सी देख लेना सचाई जो है न सचाई सामने आ करे हो पर सर्थ प्रवार के इस्तिफा देना IPS दे ओधे तो कोई छोटा काम नहीं होगा है IPS करना जन्ना ओखा काम है वोस नालो स्वाव गुना ओखा है IPS तो इस्तिफा देना ए मंतरी MLMP दा इस्तिफा नहीं है कि आज इस्तिफा दे दो कल दुबारा तुसी मंतरी MLMP बन जाओ IPS दे ओधे तो एक बार ब आज भी तुसा पढ़ सकते हो कि कोई भी ब्यक्ति, कोई भी लीडर कोई भी पॉलिटिकल पार्टी ऐस मुद्देनी देउते राजनिती ना करे ऐस मुद्देनू polit lotta जावे ऐस मुद्देनू glamorize जावे यह मैं पहला बेंती किती ओ tends नौ अप्रील दा तुसी देखोगे उदे बीच भी एक लाइन साधी रिपोर्ट दे बारे टिका टिपड़ी नहीं किती गए मैं एही कहां कि जकर मानलो सुनवाई हुंदी गवाहां दा बयान हुंदा फेर पता लगदा कि कौन दोसी है कौन दोसी नहीं है एक बादल परिवार खास करके सुख्वीर बादल दे खिलाफ ते प्रकास सिंग बादल दे खिलाफ उस चलान दे बीच बहुत सारे सबूत सी गे एस करके कैप्टेन परिवार ने कैप्टेन सरकार ने उस रिपोर्ट नो जैस देवते खुझ सहमती परी शी उनना ने खुझ स जारी किता सी कि चलान वेल्कुल सही है तो सुनवाई चल रही चल रही चार जीते बहस होनी सी तो उन्हें ने खारिज करवा दिता विचकार ही तो उस देनाल मनसा सिधी सिधी जाहिर हो जानी है मैं उस दिन भी मैं फेस्बूक पोस्ट लिख दीता सी कि मैं आपनी अपील दे मुताबिक किता और उस दे बिच मैं भी किया सी कि देखो मेरे रिपोर्ट दा एक एक लाइन जो है ना आपनी आप देविच शबूत है और वो मैं गुरु गुबिन सिंग की अदालत देविच आपनी अपील पादेती सी और मैं एक किया सी कि जून जो इनसाफ होगा व इस ब्यक्तिनों टेन महीनेट दे अंदर अंदर ही रिजाइन करना इन प्या है वह सग्दा है कि वह ब्यक्ति बादल परिवार देना उना दा भी राजी नामा हो गया होए कैप्टन साब ने खुद किया 18 सितंबर उन्हा ने इस्तिभा दिता उन्हा ने आप किया कि महनों जलील करके इस्तिभा लेा गया लेकिन पोस्त जलालत दी बुनियाद तुसी आप रखी शी। मैं कैप्टेन साहब नूँ एक दिन पहला नौ तरीख नूँ जदो रिपोर्ट खारिज होई शी। मैं नूँ पता सी कि एड़ोकेट जनरल मेडिकल लिफ ते चले गए ने ता आठ तरीख नूँ मिलके एक दिन पहिला बैंति किती से की रिपोर्ट ना खारिच करौाओ वो सारयानू पता लग गया है कि सरकार घर्रप खारिज कर वा रहे है शी। मैं त्युय। मैं नूँ मिल गई हैं-चुद्रति इन्चाव-टोनू पुणहारं थिर्टेन ही रिप्टेन साहाब वो रिपोर्ट नहीं खारिज करवाऊं दे तो वो जलील होके गए ठीक है तो जो बेटी एदव ते राजनीती करेगा ते दोस्यां दी मदद करेगा खास करके बादल परिवार्दी जेना ने बैदवी भी करवाई है जेना ने गोली भी चलवाई है कोड को पुरा देविट गोली चल गए दो कंटे बाद बहवलकला देविच गोली चल गए है। जिकर सरकार दी रजामंदीर ना हुए तो पुलिस दा कोई अपसर सिपाही तो लेके DGP तव गोली नहीं चलवा सकता है यह पहला कोट का पूरा देविच, इंजड कीता संगतनू हजारादी संख्या देविच, संगत देविच लोग इंजड होए सी तो उस्तोबाद वहवल कला देविच गोली चलाई गई पाई कृषन भगवान सिंगी सहीद होए, पाई गुर्जित सिंग सहीद होए जनादी यादगार देए चीजिए आज छे साल बाद आज समागम रखिया हुया है तो मैं एक नुदा कि जैकर सरकार दे खिलाब दोस्त आ गया सबुत आ गया तो सरकार जो है दूसरी उना देनाल रल गई दोसियां देनाल तो रिपोर्ट मों खारिज करवा रही है तो मैं ए समझ दहां कि इंसाफ सरकार को लो जहां सिस्टम जो है जो जुडिस्यल सिस्टम है तो देविज तुशी देखोगे कोई छोटा मोटा दोसी होए ने जी दस दिन पंदरह दिन वी दिन महीना दो महीना वद तो वद तेन महीना लगदा है उन्हों सजा करके जेल दिविज सुट गीता जाए तो दोसी दा मतलब मानलो उना दा जो दिया जा सके तो एक उद्रत इंसाफ करदा ही करदा है हर ब्यक्ती देना लिन्साफ करूगा जो एस मुद्धे देवते राजनीती करूगा तो यह कर कोई ब्यक्ती इंसाफ दिल्वाओं वास्ते कोई योगदान पास सकदा है तो पादेवे वोट को पूरा केस्दीविज जो मेरी अपील है उस अपील दी मैं फूरी पैरवाई करांगा जैकर कोई मदद करना चाहे वो मदद कर सकदा है बहबलकला केस देविच जो मेरी रिपोर्ट है उस दे उते शेशन अदालत फ्रीट कोड देविच सुनवाई चल रही है वह समाबद तरीके दिना वह सुनव यहां रहा हो आपके सामने म Фारा यहां नेता के रूप में महीं बोल रहा हूं, मैंने इंवेस्टिगेशन किया है, दूद का दूद पानी का पानी किया है और उसके अधारस पर मैंने बोल रॉह हूं झाल